अगर आपको कुछ अलग हटके, कुछ यूनिक, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा बनाना है तो आज की ये न्यू रेसिपी आपके लिए है। और यकीन मानिए, मेहमानों को भी सर्व करेंगे ना तो मेहमान भी पूछेंगे कैसे बनाया।
इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है ढाई कप के करीब मैदा। आप किसी कटोरी या कप से भी मेजरमेंट कर सकते हैं और वजन के हिसाब से ये लगभग 500 ग्राम के करीब मैदा है। तो यहाँ पर हमने टोटली ढाई कप के करीब मैदा ली है, जिसको हमने मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफर कर लिया है। मिक्सिंग बाउल में इसको ट्रांसफर करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। यहाँ पर हमें मीठे सोडे का इस्तेमाल नहीं करना है, यहाँ पर हमने बेकिंग सोडे का ही इस्तेमाल करना है। बेकिंग सोडे को हमने इसमें डाल दिया है और इसको हमने यहाँ पर एक चम्मच की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने जो बेकिंग सोडा और नमक डाला है उसको हमने मैदा में अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच के करीब घी। आप चाहे तो इसकी जगह बटर या ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें जाएगा एक छोटे चम्मच के करीब नींबू का रस। आप चाहे तो इसकी जगह विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हमने इसमें डाल दिया है और इसको हाथों से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मोयन है वो अच्छे से मैदा में मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें हम डालेंगे एक अंडा, जिसका हमने जो पीला भाग होता है ना वो ले लिया है और उसको हमने इसमें डाल दिया है। और डालने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह दो बड़े चम्मच के करीब ऑयल डाल लीजिए। तो यहाँ पर हमारी मैदा में मुट्ठी बन रही है, तो यहाँ पर मोयन हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस स्टेज पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एकदम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमें टाइट डो नहीं बनाना है, एकदम सॉफ्ट डो भी नहीं बनाना है, बस हल्का सा सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए, मसलते हुए इसका एक डो बनाकर स्मूथ सा तैयार कर लेंगे। तो डो को हमने अच्छे से मिक्स करते हुए और पंच मारते हुए एकदम इसका स्मूथ सा डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर जो हमारा डो है वो बनकर रेडी हो चुका है। तो इसको हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देना है। जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर हमने रख लिया है एक पैन और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब राई। राई को यहाँ पर हम अच्छे से क्रेकल होने देंगे। अगर राई कच्ची रह गई तो जो सारी स्टफिंग है वो बहुत ही बेकार लगती है। तो यहाँ पर राई को आप अच्छे से क्रेकल होने दें और इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो यहाँ पर हमने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का एक चम्मच के करीब पेस्ट इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से हम भून लेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे और इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पर हमने छह से सात छोटे आलू लेकर उनको उबाल लिया था और उनका छिलका उतार दिया है। तो यहाँ पर हम हाथों से इसको मैश करेंगे और इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह दो बड़े आलू भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आलूओं को हाथों से मसल कर इसमें डाल दिया था और यहाँ पर हम एक चम्मच लेंगे और चम्मच की हेल्प से हम इसको दबाते हुए चलाएंगे ताकि जो अदरक लहसुन मिर्च हमने डाला है उसका जो फ्लेवर है वो आलूओं में अच्छे से आ जाए। और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर और साथ ही में इसमें अब जाएगा आधी छोटी चम्मच के करीब नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं।
नमक को हम इसमें डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे एक छोटे चम्मच के करीब मिक्स मसाला। आप चाहें तो इसकी जगह गरम मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं। उसको हम इसमें डाल देंगे और चम्मच की हेल्प से हम इसको अच्छे से चलाएँगे ताकि जो आलू और मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। गैस के फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको दबाते हुए अच्छे से चलाएँगे ताकि जो हमारे आलू है वो काफ़ी अच्छे से मैश हो जाए। तो यहाँ पर जो आलू है वो अच्छे से मैश हो गए हैं और गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा है। तो इसमें अब जाएगा थोड़ा सा हरा धनिया। हरे धनिया को डालने के बाद हम इसको अच्छे से चम्मच की हेल्प से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमने आलू और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम हमने लो टू मीडियम रखी है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर जो आलू है वो अच्छे से यहाँ पर हमारे मिक्स हो चुके हैं। तो गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद। तो इसको यहाँ पर हम ठंडा होने देंगे जब तक हम चलते हैं आटे की तरफ़। तो आटे को रेस्ट करते हुए 10 मिनट हो चुके हैं तो यहाँ पर हम आटे को एक बार और अच्छे से मसल लेंगे ताकि जो आटा है वो बहुत ही बढ़िया गूंदकर तैयार हो। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से मसल लिया है और अब हम यहाँ पर लेंगे एक प्लेट। तो यहाँ पर हमने जो आटा था वो प्लेट में निकाल लिया है और इसकी हम तोड़ेंगे लोई और लोई आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ की लोई ली है और उसको तोड़ लिया है। तो यहाँ पर हम हाथों से इसकी अच्छी सी एक लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इस तरह से जो लोई है बनाकर तैयार कर ली है, उसको हम एक साइड में रख देंगे। और यहाँ पर जो दूसरा आटा है उसको भी उठाएँगे और इसकी भी हम यहाँ पर लोई बना लेंगे। तो यहाँ पर जो सारी लोइयाँ हैं वो हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने जो सारी लोइयाँ हैं वो इसी तरीके से बनाकर तैयार कर ली हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे आलू मैशर, जिससे हम आलू मैश करते हैं वो हमने यहाँ पर लिया है और इसके ऊपर हम लगाएँगे ऑयल। तो यहाँ पर हम पहले इसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे और यहाँ पर हम उठाएँगे एक लोई और इसको यहाँ पर हम अच्छे से हाथों से फैलाते हुए चारों तरफ़ दबाएँगे। हम आपको दिखाएँगे कि नीचे किस तरह का डिज़ाइन बन रहा है। तो यहाँ पर हम रखेंगे आलू की स्टफिंग और इसको यहाँ पर हम चारों तरफ़ से पानी लगा लेंगे और इसको यहाँ पर हम इस तरीके से उठाएँगे। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरीके से एक साइड से उठाना है, फिर दूसरे साइड से हम इसको उठाएँगे और यहाँ पर हम इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से प्रेस कर देना है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको प्रेस कर दिया है। इससे क्या होगा, ये तेल में बिखरता नहीं है। तो यहाँ पर ये देखिए कितना बढ़िया डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर हम इसी तरह से और डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेंगे। और इसमें हम रखेंगे एक चम्मच के करीब स्टफिंग और इसको हम एक साइड से उठाएँगे और इसका जो एक सिरा है वो दूसरे सिरे से प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर हम अच्छे से इसको प्रेस करेंगे ताकि ये तेल में जाके बिखरे नहीं। अगर ये तेल में बिखर गया ना तो ये बिल्कुल बेकार हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इसमें पानी लगा लगा कर इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो ये लीजिए, बहुत ही बढ़िया हमारी डिज़ाइन बनकर तैयार हुई है, वो भी सिर्फ़ आलू मैशर से। तो ये लीजिए, हमने इसी तरह से जो सारी डिज़ाइन है बनाकर तैयार कर ली है।
देखने में यकीन नहीं हो रहा होगा ना कि आपने इसको आलू मैशर से बनाकर तैयार किया है। तो यहाँ पर हमने जो आलू गुजिया है बनाकर कर ली है तैयार। तो चलिए जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर हमने ऑयल को अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल जब हमारा अच्छे से गर्म हो गया है तो गैस की फ्लेम को हमने लो टू मीडियम कर दिया है और इसमें हम एक एक करके सारी गुजियां डाल देंगे। आपकी जितनी गुजियां हैं आप उतनी डालें। तो यहाँ पर हमने गुजियों को डाल दिया है और इसको यहाँ पर हम उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक एक साइड से ये हल्की सी गोल्डन ना होने लगे जब तक हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम रखना है। अगर हमने इसको हाई फ्लेम पर फ्राई किया ना तो ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो यहाँ पर हम इसको हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर इसका जो कलर है वो हल्का गोल्डन आ चुका है और ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होती हैं। तो यहाँ पर हम सारी गुजियों को निकाल लेंगे। अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज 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 पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पर जो सारी गुजिया है उनको एक एक करके हम बाहर निकाल लेंगे। तो, तो ये लीजिए गर्मा गर्म आलू की गुजिया बनकर है तैयार। इसे टोमेटो सॉस या पुदीने की चटनी के साथ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक गुजिया आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। आप ये देखिए, इसकी स्टफिंग लग रही है ना कि इतने कम सामान से इतनी डिलीशियस और टेस्टी बनी है। इस रेसिपी को आप एक बार जरूर बनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।